विशेश रुजुवाद आप दूस्वाग अच्छे हूँचु यश्भग आपनी साधे सौधी पे लान्जुचकर इलेशू हेड्लाइन्स पर एक कोटी कोटी नागरिकों ने इस फ़कीर की जोली को भरतिया प्रचेंट जीत बाद मानायक मोदी ये जनिता नो मानिवाभार मात्रदेश वित्मा काम करवानों लिदो संकल्प कायूं के खराब नीती थी नहीं करो कोई का हमें ये मानना पड़ेगा कि इस चुनाव में नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी जीते हैं तो मैं उनको बहुत बहुत बढ़ाई देगा नरेंद्र मोदी ने जीत माटे आफ़े आफ़े आफ़ी दन बन पड़े पुजरातमा फरी एक वार पुंद्र रावरतन 26 माने 26 बैटक पर भाज अपनी जीत सी एमे मनावे जन्ता नो आभार शेर बजारे पर तोड़ा बदा रिकार्ड्स पहली वार सेन्सिक्स पॉंच्ची चालिस हजार ने पार निफ्टी ये बार जार नस्तर तोड़ा परंतु अंतमा घटाड़ा साथे बंदते हो पार मोधी 2.4 पर मॉर्गन स्टेनली बुलिश आवटा वर्ष जून सुदी मास तेन्सिक्स मांटे पिस्ताड़िस जार निफ्टी मांटे साड़ा तेरहजार नो लक्ष मार्केटे लीडर्स साथे ग्रोथ जड़पी थवानिया शगेफ्ट करी यह लहर नहीं ललकार है फिर एक बार मोधी सरकार है हारत से नया जमाना है हम यूम इंडिया है वने खड़े भीर एक बार मोधी सरकार तो फरी एक बार मोधी सरकार गई वकती पन वदू जोरदार ने भारती जंता पार्टी त्रण सो एंडिये साड़ा त्रण सो ने पार चौकीदारी हिट अने बौतेर हजार नो न्याय फ्लॉप मोधी शाहनी जोडी हिट विपक्षी दड़ोनी चाला की फ्लॉप गई सौधिमोडी वात है चे के एंडिये नो कुल वोट परसंटेज पचास थी पन उपर जतो देखाए रहा चे बेजर ओगनिस नो आ जनादेश विश्वना लोक तंत्रिना इतिहास मा एक अद्भुत अने अविश्विश्शनी अ कितना मानवा मावशे बेजर ओगनिसना जनादेश ने स्विकार करता वड़ा प्रदान मोदिये जनितानो आभार मानव तिमने कहूं कि हमें देशवासियो माटे नहीं भारत माटे जनादेश लेवा गया हाता अने जनिताए तिमना मतो थी अमारो खोडो भरे दितो आपने इस फकीर की जोली भरती है बड़ी आजसा अपेक्षा के साथ भरिये मैं जानता हूँ आपकी आशा आकांख्षा आपके सपने आपके संकल्प बहुत कुछ इसके साथ जुड़ा हुआ है मैं इसकी भरी भाती इस गंवीरता को समझता हूँ लेकिन मैं देश को कहूँगा कि आपने 2014 में मुझे जादा जानते नहीं थे लेकिन आपने फ़रोसा किया 2019 में आपने मुझे जादा जानने के बाद उसमें और जादा ताकत करे मैं इसके पीछे की भावना को भली भाती समझता हूँ मैं भली भाती समझता हूँ जैसे अमीद भाव कह रहे थे गए बहुत वर्षों के बाद एक चुनी हुई सरकार दूसरी बार पूर्रा बहुमत से और पहले से अधिक ताकत के साथ जीत कर गये इसका मतलब देश की जनता का कितना भरोसा है और भरोसा जैसे बढ़ता है जिम्मेवारी और ज़्यादा पड़ती है तो आदरफ कॉंग्रेसे पनपोता निहार ने स्विकारी लिदी शे कॉंग्रेस अद्दक्षे राहूल गांती है मीडिया साथे वाच्चित करी अने प्रधान मंत्री मोदी ने शुबच चावाबी पढ़ते मने कही हूँ के बीजेपी अने कॉंग्रेस नीजे विचार धारानी लड़ाईश है ते चालती रहश है आज ही चुनाव खतम हुआ है आज ही रिजल्ट आया है तो मैं इस पे आज टिपनी नहीं देना चाहता हूँ मैं सिर्फ प्राइमिनिस्टर को बढ़ाई देना चाहता हूँ और यह कहना चाहता हूँ कि हमारी जो लड़ाई है वो विचार धारा की लड़ाई है और मैं जो हमारे कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता है जो हमारे leaders हैं, जो जीते हैं, जो हारे हैं, उनसे कहना चाहता हूँ, गबराने की कोई जरूरत नहीं है, डरो मत, एक साथ हम लड़के अपनी विचारधारा को जिताएंगे, बिल्कुल कोई confidence नहीं कोना आपको, और हम जानते हैं कि इस देश में बहुत सारे लोग हैं, जो Congress Party के विचारधारा को मानते हैं, जो Congress Party में बिलीव करते हैं, और हम उनको बताना चाहते हैं, घबराव मत, बहुत लंबा campaign था, और उसमें मैंने एक line रखी थी, मेरी line थी, कि मेरे उपर, जो भी गलत शब प्रयोग किया जाए, मेरे को जो भी गाली लगाई जाए, जो भी किय जाए, मैं प्यार से रिस्पॉंड करूँगा, और मैं वोई कहना चाहता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं सिरफ वापिस प्यार से बोलूगा, ये मेरी, ये मेरी फिलोसुफी है, या समगर मुद्धा उप्रवाच्चित करी, आपड़ी साथे राज के विश्लशक गिश्रिश काशिकर जोड़े रहा चे, श्रिश जी आपनू स्वागे चे सी एन्बीजी बजार पर, खुबज लामबो प्रचार नूँ कैंपेन अतू, खुब लामबी चूटणी आती, अन्ते जारे आकडाओ सामे आवी रहा चे, ते आकडाओ गया वख़त करता पण वधार उचसा साते भारती जन्थापार्टी एनद्धियında अगण वधारी रहा चे. आवी परिस्तितीमा बीजी वखत सिंगल लार्जर्स पाइटी बन्वू भारती जन्तापार्टी नी पांच वरस ना समय गाड़ा माँ आप दो जोई हैं आप दो जोई के बेजार चाहूद मां दर्नेंदर भाही ने भारत नी जनताये शासन सोपियु। तियारती पांच वरस ना समय गाड़ा मां एमने गणा बदा निनने लुए दा गणिबदी योजना हो मुखी। जनकल्यानी योदना मुखी सुखाकारी माटे योदना मुखी गणा बदा निनने लुए दा। किटलाक निनने लुख दाच खोटापां पड़िया। जेनु एमने राजनेतिक वर्तर जे मढ़ू जुए ये पणना मढ़िय। आने किटलाक निनने लुख दाच खोटापां पड़िय। जेनु एमने राजनेतिक वर्तर अपन मढ़ू। आँ पांच वर्शना समय गढ़ा दर्मियान अल्मोस्ट ओगणिस जेटला राजियो जे येमने राजनेतिक दिरष्टी ये विधानसभव कभजे करी। येमने राजनेतिक विधानसभवफरी पाची हमने गुम्मावी। पाण जे भार्ती जन्ता पार्टी नो एक पॉलिटिकल बेज जेशे। जे आजी सुधिक क्याई स्ट्रोंग नातो एवा राजयों। नोर्थिस्ट नी अंदर जया कॉंग्रेस नो अधब्दब होतो। तियां भार्ती जन्ता पार्टी पोची गई। आजे आलूनाचल मा एने जीत मेड़ी नहाए। ये छेल्लो एक बाकी है तू एपन पुरू कर दिदू। दक्षिन नी अंदर ने पोतानों पक पैसारो करियो। हिंदी बेल्ड छे एनी अंदर पोतानी आखी प्रेजन्स चेने स्ट्रोंग बनावी। आना कारणे जे एक मन्नोवेग्नानीक वात्तावरन देशनी प्रजाम अभूतेय। अने सहुथी महत्वनिवत आ पांच वर्ष दर्मियान इमनी सरकारों पर पोई एवा गंभीर आरोपो न थी लागया। जिना कारणे लोकों नो सरकार आने नरेंद्र भाई आ बनने उपर थी विश्वा सूठी जाए। दरेंद्र भाई नी जे एक क्लीन व्यक्ति तरीके नी एक प्रमाणिक व्यक्ति तरीके नी जे इमेज छे। अने जेमनी कार्य प्राना ली एनी समया पांच वर्ष मां कॉंग्रेस के अने विरोध पक्षो खुब माथा पच्छाडी थाकी चुकिया। छेले राफेल पन लावया पन एना थी कहीं थायू ना थी लोको ये वातने स्विकार ना थी करी। अने ए कोई सम्हाव कॉंग्रेस अने केटलाक बुद्धी जिवियो और केटलाक लोको ये स्विकरा तयार न था के आजनी तारिके आ देश मां सव्थी लोकप्रीय व्यक्ती चें। चला, पांच वरश्थी आए व्यक्ति आदेशनी लोकप्रिय व्यक्ति ज रही छे, औने एने कहेलो शब्दा छे लोकों माने छे, एवी व्यक्ति ने हराव भी एना माटे तमारे अलग स्टेटेजी घड़ी पड़े, तमारे सामे एवो एक क्रेडिबल फेस उपो करो पड़ तमारे बद्धाय संगठी थाई ने सामे लड़ू पड़े, तो तमे करी शको, अच्छा, अधुरामा पूरू, ननेंद्र भाई ये तो सरकार चलावी, पन साथे संगठन में एमने एकलोज स्ट्रॉंग हैंड तरीकी अमीत भाइग बढ़िया, आ बदी जे परिस्थिती ये ने पोँची वड़वा माटे कॉंग्रेस के तथाकति गटबंधन छे, ये सक्षम नतू, अने ये सबित थाई ग्यू, आजे लोको ये खोबले ने खोबले हमने वोट आपया, गया वक्ते बसों ने 82 बेठको आपी थी, आत्यारा 300 नी उपर बेठको जे छे, एकली बी ये जनता पार्टी ने हवे स्विक्रूती मरती जाई चे, अने आ बाबज जे चे ए भाजब माटे तो आशानों चीन ना चे, पर कॉंग्रेस अन्ने अन्निय जे विरोध पक्षो, अन्निय नाना जे एक शेत्रे पक्षो चे एमना माटे खत्रे के गिंटी चे शरीशी, बे मुद्दाओ, एक तो राहूल गांधी सतत कहिरा चे, आजे पन तेमने कहिऊं के नफरच नी सामे प्रेम, अने बीजू नरेंद्र मुदी नी जाती अतवातो तेमने गाड़ों आपवानी वात, आ बंदे माँ भारती जंता पार्टी ने वधारे बेनिफिट म शासन करिऊ, कॉंग्रेस ना नेता होए, दर वक्ते एमने टार्गेट करिया, अने दर वक्ते एमने उपर फेकाएली इतो माथी एमने सरस्मजानू विजही ना महल चनिली दा, छता पन कॉंग्रेस नू जे केंद्रे यूनिट चे, इने आ बबत मादी कोई बहुत पार्ट लिदो नहीं, अने एमने पन एज भुलो करी, जहरे तमने खबर छे के आ व्यक्ती ने तमे ब्रस्ट साबीत नथी करी शक्वाना, के तमे एनी छबी ने नथी बगड़ी शक्वाना, छताई तमे एना उपर जहुमला करे राखो, तो एनू सवथी मोटू परिणाम तो दु अवे श्रिश जी बिए वातों छे, एक तो जे रिजल्स आवया, तेना ती शूँ आपने एउँ मानू जोए के ब्रैंड मोदी जे चे ते वदार स्ट्रॉंग थाई, अनने बीजू के शूँ मोदी ना नामे कोई पन कांडिडेट ने भारा आखी देई है तेनी जीत थश जावे एउँ मानी लेऊ जोए आपने? जे पन जग्याए एमने एउँ लागियू के आउमेदवार छे ओचा मारजीन थी जीत से अथवा तो हरी पन जावनी शक्यता छे एवा बधाज उमेदवारों ने एमने गुजरत नी वदार वात एटला माटे करूशू के आपने गुजरत साथिरी लेट करिये गुजरत मा नरेंदर भाये करेला कामों ना आधारेज एठ थाए उन थी लोकों ने विश्वास थाओ जोए के नरेंदर भायेनू नाम सर्थक करी शके वो मानास पन अमने मलवो जोई है तो हमें एने मत आपिये अने एउँ करवा माँ चोकस पने भाज़ अपने सफ़ता मली अने मशिरिश जी अन्तिम एक सवाल हवे कॉंग्रेस मांटे शूँ परिसे थी कारण के कॉंग्रेस ना दिगज नेता हो इवन आपड़े भरत सी जोई है परेश धानानी जोई है भले तो राज्ये ना राज करण मा सकरिया चे पन तमे दिगविजाई सीहीं जूओ के पच जरूरी बनी जशे एवन आपड़े मल्लीका अर्जुन नीपन वाद करिये के जो अटला दिगज नेता आटली मोटी कक्षा ना नेता हो सवको यह विचार करवो पड़ शे हावे कॉंग्रेस मां टे शूँ आई हाई हाथी जो आमा एवुँ छे के आ चे ने आ मोदी लेहर सुनामी वावा जोड़ू तमे जे को हो एहती जे बेजार चाउद मा पड़े जय तूने बेजार ओगनिसमा पड़े चे ए स्थिती नी आंदर जो आ बधा नेता हो माथी मोटा भागना नेता हो जीता होत तोज आश्चरे आइ लोगो हारे गाया चे, एमा कोई बहु मोटी वाथ नाथी. हाrü, चोकस पणे अनुभवी नेता हो ज दिगज नेता हो ज अन्य आओ आचि आखी मोबो काय चे. अटला सिनियर छोटम रही चुकेला, सांसाद रही चुकेला मानास हरी गया आए एक परिस्थिती जेवी छे के जेमा कॉंग्रेस कुद राहूल गांधी अत्यारामे ठीमा हरी जाय विस्थिती चे रहूल गांधी या हर स्विकारी लीदी चे ये तो वाइनाड माती उभाराया सेव सीट अटले नहीं तो आजे रहूल गांधी संसद माती बाका थे जात परिस्थिती जेवी चे जे प्रकार नू अत्यारे वातावरान देश मां चे जे प्रकार नू दनेदरा मोदी अने टो आजे जीए सेवल यमिशल वाई ख़सी तो कोंग्रेस के टला वरस सुदी आत्म सींतान करं से छुलcent मालिं बुप्रजेंट बहुतां ख़स्टान करें से थे ज़े आत्म चींतान करवेने शे twists आजो leMusic यारे जे ख़के शेकी unfortunately, मैस्कृमों आत्मकोज ख़स्थ्थे अ नवा लोईने तक अपपी पड़शे, नवा जोखमों लेवा पड़शे, नवी राजकी अगनत्रियों मुक्वी पड़शे, तो हुँ मानों चुके आवनार अवर्षों मां इमने सफ़रतानों स्वात क्यांग चाखों मड़े। बिल्कुल जम तेवने वाईनार नो दाव लगायावे हो, तेवी रिते अचकदाश पॉसिबल छेके आवी बदी परिस्तियों लावी पड़े। खुब-खुब आवार शिरिश जी आपनों अमारी सरे जोड़ा बदल समगर वाच्चित तरवा बदल। आसा देश समयतिको शेव एक ब्रेक नो, ब्रेक बाद मोधी सरकार रिटर्न्स ने मारकेटे आपी सलामी विरामबाद लेक्शों देनी लिगत दूतारा हो सिर्थ जी आपनों अमित शाह भाजत ने एतिहासिक विजय है पावेश है। हमारे साथ है गुजरात के मुख्यमंत्री विजय भाई रुपानी सर सबसे पहले तो बदाई गुजरात में 26 में से 26 सीट जो आपका आत्मों विश्वास्ता वो सफल हुआ और बीजेपी जो है क्लियर मैजोरिटी की तरफ जा रही है पहली प्रतिक्रिया क्या रहे है। इस पहले सबसे पहले तो पुरी देश की जनता को अम धन्यवाद देते हैं। मोदी जी और अमिद साजी को भी बहुत बहुत बढ़ाई देते हैं। ये जोडी ने काफी परिश्रम करते हुए लाकों कर्यकरता में एक विश्वास जगाते हुए इस चुनाओं को एत्यासिक विजेई उन्होंने दिलवाया। पुरी लहर मोदी की लहर थी और संगटन सक्ती खड़ी करना ये अमिद भाई ने किया और देश के सभी राजियों में भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी और इस तरीके से मैं मानता हूं कि एक एत्यासिक जीते और पुरी भारत की जनता को दन्यवाद देता हूं और म पुरी जी और अमिद भाई साको भी बहुत बहुत बदाई देता हूं आजना मार्केट पर वदू चर्चा करी एसे होगी विकृम बात कावडी सथी जोड़ाया चे विक्रम आजे मार्केट मा रेकॉर्ड बने वाने त्यार बाद श्रू परिसीती जोई आपणे बिल्कुल जे प्रमाने BJP ने आपने आशांदाल जीत मड़ती जोई रहा जे तो येने साथे मार्केटे पण एने एटलीज वदाई छे नयंद्र मोदी एमनी सीट नो रेकोड ब्रेक करिया हो जे तो सेंसेक्स हें निफ्टिय पने रेकोड ब्रेक करिया और 40,000-12,000 ब्रेक करें आपने इंक्लूड थता देखाया ता मार्केट मां लास्ट वीक नी अंदर त्यारे आपने जोयो थो के बुद्धवार ना सेशन बाद लास्ट वीक मां आपने जी तेजी बनती जोवा मरी हैती ए प्रकार नी तेजी आधना दियोस मां प्रोफिट बुकिंग मां आवती अपने ए पछी नो आपने जो पासु जोयो तो इंदेस्ट्री लेवल उपर आपने एक्शन पोजिटिव थता देखाया पन दिवस ना आँ सुधी मां जोयो तो आपने एक प्रोफिट बुकिंग आवतु देखायो जे एनलिश्ट नो मत बनी रहे हो शे कहीं आई जे प्र आपने एक्शन पोजिट लेवल आपने उपर नी तरफ ना देखाया रहा शे एक दाश 12 हजा सुधी फरी एक वखत आपने आकडो सफर्षे एवी संबावना वधार देखाया रहे शे आजे जो के एक्सपाइरी पन हती विकली एक्सपाइरी ने जो तो बैंक निफ्टी न निफ्टी ना फ्राइट उपर थी आपने बंदे तरफ ने इतली मोटी अफ्राद अफरी बंती जो आमारी थी निफ्टी आने बैंक निफ्टी ना ओप्शन प्रीमियम जो तो एपन सवार ना बार वागया सुधी आपने मेजर एक स्ट्रॉंग मोमेंटम पकड़ता देख तो आ बदा पासा ने आपने जो एपने नेक सीरीज ना पन जे प्रीमियम जो ए तो एनने जोता है उलागी रहे हो शे कि आदना दीवस नू करेक्शन लास्टिंग रेतु नहीं देखाए आउति काले एक फोलो अप बाइंग आपने जनरेट तेतु देखा शे एफाई आप फ्रंट उपर थी आपने री एंट्री आवति काले जोवा मर्शे पने लीड जोईशू तो ये आपने पॉब्लिक सेक्टर बैंक तरफ सी आवे एवी शक्यता वदारे देखाए रहे हो शें ओवरोल बैंकिंग फाइनाशिल सेग्मेंट जेशे ए आपने मेजर एक कों रादर या रूपिया ना फ्रंट उपर थी पन आपने जे एक्शन जोवा मेड़ा शे इनले इने फार्मा ना आईटी काउंटर्स मनके जे छिल्ला एक सब्ता थी आपने जोए तो साइडवेज रहा शे अथवा तो करेक्टिव एक्शन मा रहा शे ए फ्रंट उपर थी पन आप एक्शाते हो रहा करेया शे अपनों मोंगवारी नो दर डेवलप मार्केट नी बराबर आवी करयो चे अब मोंगवारी ने दर ने काबू मा राखवा माटे आर्बीया ए घणी मैनत करी सरकारे घणी मैनत करी एनी थोड़ी आड असर ग्रोथ उपर थाई पन अल्टिम मार्केट नी उम्मिद छे क्या आउनारा पांच वर्सों मां पाचला पांच वरस मां जे काम करियो चे एने कारणे हवे ग्रोथ सारो था से अर्निंग सारी आव से अने एने कारणे मार्केट आ लेवल उपर छे तो आसा देज अन्विजिन केपिटल ना अमडियाने CEO निलेश शानू कहवूं छे के हवे दरेग संस्थानों राज किया अने श्चित्तानों भई दूर थे हो चे और आव दर पांच वर्ष मां बाकी ना काम पूरा थे जे चे पॉलिटिकल रिस्क जे लगबग दरेक खास करीन इंस्टिशनल इंवेस्टर अने रीटेल इंवेस्टर बनने हों माटे एक हमेशा एक मोटो फैक्टर होई छे फ्रेश पैसा ऐलोकेट करवा माटे एक पॉलिटिकल रिस्क आजे निकडी गयो छे अने एक पहुँ सारी पॉलिटाइजेशन, क्लीन अप, बैंकरप्सी कोड, रेरा आब दा जे टॉफ मेशर्स हाता जैना थी क्लीन अप थायू अने सेक्टर्स स्ट्रीमलाइन थाया एनो जे शोट तम माँ अपड़े बदा है पेन लई लिदो छे अने अवे एउ लागी रहु छे के नेक्स पां अपड़े बदा है अने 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 लागी छे के इंडिया नी एकनामी ग्रोथ वद छे अने बव प्रोग्रेस थासे आवता पांच वरश्मा अने लागी छे के आगारमेंट अवे एलेक्षन पूरू थायू तो घना चेंजेज लाऊ से सारा चेंजेज लाऊ से अने जीडिपी ग्रोथ माटे सारू रह से टैक्सेज ओछा करवा जो है खास करीने कॉपरेट टैक्स पर पहुंचवा पर मार्केट ना दिगज के आर चौक सी जना वे होतूं के कोई पन देशनी प्रगती माटे स्टॉक एक्स्चेंज गणू महत्व दरावेश है अने मोधी सरकार न विकास प्रत्यना भार ने कारोबार ने जो ता स्टॉक मार्केट तो भविश्ची गणू अन्या सदेश ज विशेश रजुआत महल बसाख लूज मने यशना अप्षर रजा जो तरह होसी हैंगी सुपचार अन्या भार ने जो अन्या दोंशना भार ने इजयता जो तो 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 दो तो उड़िए हैंगी सुपचार